हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर deepak nitrite के बारे में। दोस्तों इस कंपनी में एक धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है, उससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। और देखिए जो बदलाव इस कंपनी में हो रहा है और बड़े निवेशक जो इस कंपनी में दाव लगा रहे हैं उसके बारे में आपको दोस्तों अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, क्योंकि देखिए जो कंपनी में एक्टिविटी होती है उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ पर कंपनी के स्टॉक प्राइस पर भी और देखिए यहाँ पर कंपनी के बिजनेस पर भी दिखाई देता है। तो बदलाव यहाँ पर जो हो रहे कंपनी में उसी से यहाँ पर लोग दोस्तों इस कंपनी में निवेश कर रहे हैं। तो आपको जानकारी होनी चाहिए कि क्या बदलाव हो रहे हैं और क्यों हमने निवेश करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। यहाँ पर देखिए deepak nitrite एक ऐसा स्टॉक बनने वाला है आगे जाकर जब यहाँ पर आपको पछतावा होगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए काफ़ी निवेशक ऐसे भी पूछते हैं कि सर ये deepak nitrite का शेयर अभी भी हमारे लिए महंगा ही है। तो देखिए दोस्तों अभी आगे जाकर जब ये पाँच हज़ार का हो जाएगा ना तब भी आपको महंगा लगेगा और यहाँ पर आगे जाकर और भी ग्रोथ कर कर दिखाएगा, बोनस स्प्लिट देगा और फिर भी प्राइस बढ़ेगा, तब भी आप महंगा ही समझेंगे। बोल तो मौका जो होता है देखिए मिलता है तब उसका फ़ायदा फटाफट लेना चाहिए और उसको यहाँ पर ज़्यादा हमने इंतज़ार नहीं करना चाहिए। बोल तो उसका यूज़ करने के लिए मौके का। और यहाँ पर ऐसा ही इस कंपनी में दिखाई दे रहा है कि कंपनी अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी दे रही है और उसी के साथ देखिए इस कंपनी में पैसे बनने का भरोसा वो काफ़ी बड़ा दिखाई देता है। आप जो लोग सुनेंगे समझेंगे वो फ़ायदे में रहेंगे और जो लोग निगलेक्ट कर कर जाएंगे वो यहाँ पर अपना अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों deepak nitrite में आज आउटस्टैंडिंग तरीके से तेज़ी देखने को मिली है। वो भी यहाँ पर तेज़ी छोटी मोटी नहीं है, काफ़ी बड़ी तेज़ी है और वो भी साढ़े तीन परसेंट बोल तो कोई यहाँ पर छोटी बात नहीं। देखिए मार्केट प्रेशर में होने के बाद भी वर्ल्ड लेवल पर ग्लोबल लेवल पर प्रेशर दिखाई दे रहा है, बट deepak nitrite ने पॉजिटिव यहाँ पर परफॉर्मेंस करके दिखाया। पिछले पाँच दिनों से करेक्शन में ही था, बट यहाँ पर स्टॉक एक लिमिट में चल रहा है और वो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि बाईस सौ और तेईस सौ इसके बीच में ही चल रहा है। और आप एक महीने का ऑब्जर्वेशन करेंगे तो आपको पता भी चलेगा। देखिए बाईस सौ और ये तेईस सौ इसके अंदर ही ये स्टॉक चल रहा है, कहीं पर भी बाहर नहीं है और भी। और यही बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो यहाँ पर ये स्टॉक बाहर निकल कर आपको चौबीस सौ एंड यहाँ पर छब्बीस सौ तक इसके बीच में आगे परफॉर्म करते हुए नजर आएगा। जैसे इसने तेईस सौ रुपये का लेवल क्रॉस करा तो उससे अच्छा ही यहाँ पर पॉजिटिव मोमेंटम अब दिखाई देगा। अब देखिए इसके अंदर हो क्या रहा है उसकी जानकारी हम यहाँ पर स्टडी कर लेते हैं।
यहाँ पर दोस्तों आप पूरी तरीके से बात को समझ गए तो आपको फ़ायदा बहुत अच्छा होगा। देखिए इस कंपनी में जो शेयर होल्डिंग है उस पर काफ़ी बड़ा बदलाव हो चुका है। अब बदलाव कैसा हुआ है मैं आपको बताना चाहूँगा। कोई बड़ा निवेशक खरीदता तो मैं कहता नहीं कि आपको यहाँ पर ज़रूर खरीदना चाहिए, बट कंपनी को जो चला रहा है वही खरीद रहा है, तो कोई ना कोई बात आगे जाकर होने वाली है, इसकी तैयारी आपने अभी से करनी चाहिए। देखिए अब यहाँ पर ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है, मैंने आपको टाटा पावर का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया था, टाटा मोटर्स के बारे में कहा था, टाटा केमिकल के बारे में कहा था। टाटा केमिकल तो दोस्तों यहाँ पर कितना दो सौ बाईस रुपये के लेवल पर था तब मैंने एंट्री ली थी और आपको भी बताया था। और देखिए तब से मैं डिटेल तो आपके साथ शेयर करता हूँ और बताया भी था कि उसमें प्रमोटर ने माल उठाया है, तो आप नज़र रखिए। और ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है, जब जब किसी कंपनी के प्रमोटर शेयर खरीदते हैं तब तब उस कंपनी में आगे जाकर ग्रोथ दिखाई देती है, क्योंकि उनको अंदर की इंफॉर्मेशन पता होती है, डेवलपमेंट क्या होने वाली है और करने क्या वाले हैं। अभी देखिए प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें, अब यहाँ पर आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये दिसंबर महीने देखेंगे तो आपको नजर आएगा, देखिए बाईस दो हज़ार इक्कीस का ये और ये मार्च महीना 2022 का है। देखिए पिछले क्वार्टर में 45 पॉइंट यहाँ पर सिक्स नाइन परसेंट था स्टेक और बढ़कर अभी कितना हो गया 45.72%। तो आप देख रहे हैं इसमें स्टेक बढ़ चुका है प्रमोटर तरफ से और यहाँ पर आपको सीधा पढ़ने को मिल जाएगा, आप देख सकते हो और आपको पता भी चलेगा। Promoter have increase holding from 45.69 to 45.72 March 2020 quarter में ये चेंजेस हुए हैं। अब देखिए म्यूचुअल फंड स्कीम ने भी इसमें यहाँ पर स्टेक बढ़ा दिया, उनके पास यहाँ पर 21 पॉइंट, सॉरी यहाँ पर आपको कहूँगा 21% था, बाद में से उन्होंने 23 कर दिया है मार्च यहाँ पर जो अभी के रिजल्ट लेंगे उसमें। एफ आई एस ने थोड़ा कम किया है, बट इंपॉर्टेंट बात है कि कंपनी को जो चलाता है उसी ने माल उठाया है, तो इसमें डेफिनेटली एक बात है कि कंपनी पैसा कमाकर जरूर देने वाली है। और कंपनी का रेवेन्यू देखिए कितना अच्छा और कंटिन्यू ग्रोथ कर कर दिखा रहा है। और उसी तरीके से यहाँ पर हमें नेट प्रॉफिट भी देखिए अपट्रेंड मोमेंटम और ज़बरदस्त, और यहाँ पर आप फंडामेंटली देखेंगे काफ़ी स्ट्रांग इस कंपनी का परफॉर्मेंस है। और जैसे मैं आपको आर ओ सी के बारे में बताता हूँ वो भी आप देख सकते हैं, वो भी ग्रोथेबल है। तो पॉइंट कंपनी में कोई भी ख़राब नहीं है। और आज भी देख सकते हैं इसमें 2,14,000 का माल उठाया गया है, बोल तो 2,14,000 क्वांटिटी निवेशक ने खरीद कर रख ली। एक एक बार देखिए 200, 300, 400 ऐसी क्वांटिटी उठाई जा रही है। क्यों? क्योंकि सबको पता है कि पैसा तो यहीं पर है, खाली इंतजार करना पड़ेगा। और देखिए इसके जो रिजल्ट है और उसी के साथ यहाँ पर फाइनल डिविडेंड के बारे में जो फाइनेंशियल रिजल्ट है उसके साथ यहाँ पर डिविडेंड का अप्रूवल भी देखने को मिलेगा और वो 4 मई को है। तो आप ज़रूर फोकस रख सकते हैं और अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों।